नमस्कार, अमन त्रिपाठी के साथ आप देख रहे हैं Aam Aadmi. बैंक से चेक पेमेंट को और सेफ करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से एक बड़ा फैसला लिया गया है। एक सितंबर से यह नया नियम लागू हो गया है। चलिए जानते हैं क्या है ये नियम। अगर आप चेक से पेमेंट कर रहे हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि इस दौरान किसी प्रकार की लापरवाही आपको भारी पड़ सकती है। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे आखिर कौन सी हैं वो सावधानियां जिन पर अमल करके आप परेशानियों से बच सकते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने चेक पेमेंट को और सुरक्षित और सेफ करने के लिए चेक पेमेंट के नियम में बदलाव किया है। चेकबुक का इस्तेमाल करने वाले ग्राहकों के लिए एक सितंबर से जरूरी बदलाव होने जा रहे हैं। अब चेक पेमेंट के लिए पॉजिटिव पेमेंट सिस्टम अनिवार्य किया जा रहा है, जिसके मुताबिक चेक इश्यू करने से एक दिन पहले ग्राहकों को चेक की जानकारी बैंक को देनी होगी। चेक की डिटेल को दोबारा चेक करने के बाद ही चेक क्लियर किया जाएगा। अगर चेक की जानकारी बैंक को पूर्ववत नहीं दी जाती तो उसका भुगतान बैंक नहीं करेगी, यानी चेक क्लियर नहीं किया जाएगा। इस सिस्टम के तहत पचास हजार या उससे अधिक की रकम चेक से पेमेंट करने पर खाता धारकों को बैंक को चेक से जुड़ी अहम जानकारी पहले देनी होगी। बैंक उन जानकारी को चेक करने के बाद चेक पर दर्ज जानकारी से मैच करने के बाद क्लियर करेगा और भुगतान करेगा। अगर कोई गड़बड़ी होती है या ग्राहक द्वारा दी गई जानकारी और चेक पर दर्ज जानकारी मैच नहीं करती तो चेक को रिजेक्ट कर दिया जाता है। आपका चेक क्लियर ना होने पर इन दिनों निजी तथा राष्ट्रीयकृत बैंकों द्वारा अलग-अलग शुल्क लिया जा रहा है। कुछ बैंकों ने तो इस मामले में अपना शुल्क भी बढ़ा दिया है। क्लियरिंग के लिए दिए गए चेक में पैसे ना होने पर शुल्क के रूप में आपके लोन भुगतान का ध्यान रखते हुए दो सौ पचास रुपये अतिरिक्त शुल्क लिया जा सकता है। इसी के साथ अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर अपनी राय जरूर दें। आगे भी आपके साथ जुड़ेंगे एक नई वीडियो को लेकर, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें Aam Aadmi. धन्यवाद।